Hello everyone, today we will do practice time page number 177 और हमारा चैप्टर है chapter13 ways to multiply and divide. Okay, चलिए सॉल्व करते हैं। A, Sukhi works on a farm. He is paid 98 rupees for one day. If he works for 52 days, how much will he earn? यह सुखी है और यह एक फार्म में, एक खेत में काम करता है और इसे एक दिन में 98 रुपीज़ मिलती है और यह फार्म में 52 डेज़ काम किया है, तो ये टोटल कितना अर्न करेगा, यानी इसकी सैलरी होगी 52 डेज़ की और वन डे की सैलरी दी हुई है इसकी, तो यहाँ पर हम multiply करेंगे। देखिए, Sukhi's wages for one day is given 98 rupees and he works for 52 days, so his wages for 52 days will be 98 multiply by 52. 98 को हम 52 से जब multiply करेंगे तो हमारा आंसर इतना आएगा। यहाँ हम लोग करके देखते हैं, 98 को 52 से हम multiply करते हैं, एट टू जा सिक्सटीन, वन, नाइन टू जा एटीन, प्लस वन नाइनटीन, यहाँ ज़ीरो प्लेस करेंगे, फाइव एट जा फोर्टी, ज़ीरो फोर और नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव और प्लस फोर फोर्टी नाइन, अब प्लस कीजिए सिक्स नाइन टेन, वन कैरी किया five, five thousand ninety six rupees he will get after fifty two days. Okay, यही इसकी सैलरी हो गई 52 डेज की सुखी की। Hariya took a loan to build his house. He has to pay back 2750 fifty rupees every month for 2 years. How much will he pay back in 2 years? यह हरिया है और इसने हाउस को, अपने घर को बनाने के लिए लोन लिया है और उस लोन को चुकाने के लिए इसे 2750 रुपये एवरी मंथ जमा करने होते हैं और ये 2750 रुपये इसे 2 साल तक जमा करने होंगे। तो आपको ये बताना है कि how much will he pay back in 2 years, तो ये 2 साल में कुल कितना पैसा लौटाएगा। तो एक मंथ का दिया हुआ है और हम जानते हैं कि एक साल में 12 महीने होते हैं, 12 मंथ्स, तो 2 इयर्स में 24 मंथ्स होंगे, तो हम इसको 24 से multiply करेंगे तो आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए, amount of loan paid by Hariya in every month is given 2750 rupees और 2 इयर्स को हम मंथ्स में कन्वर्ट करेंगे तो 2 इयर्स मीन्स 24 मंथ्स, 12 मंथ्स में अगर 2 से multiply करेंगे तो आएगा 24 मंथ्स। तो amount of loan will be pay back in 2 years ट्वेंटी फोर से multiply करेंगे। टू सेवन फाइव ज़ीरो को हम ट्वेंटी फोर से multiply करेंगे और देखेंगे आंसर कितना है। फोर को अगर ज़ीरो से multiply किए ज़ीरो, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ज़ीरो टू कैरी किया, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट और plus two thirty, zero three, four two ज़ा एट प्लस थ्री इलेवन, ओके। फिर यहाँ पर हम ज़ीरो एक प्लेस करेंगे, टू को ज़ीरो से multiply किया ज़ीरो, टू फाइव ज़ा टेन, वन कैरी किया, टू सेवन ज़ा फोर्टीन प्लस वन फिफ्टीन, वन कैरी किया, टू टू ज़ा फोर और प्लस वन फाइव। अब इसको प्लस करेंगे zero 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 six six, sixty six thousand. यहाँ ये आंसर आ गया सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। उसे दो साल में पे बैक करने होंगे। Then how much will he pay back in two years? He will pay back sixty six thousand in two years. C. Ratiram is a milk seller in the city. He sells 13 liters of milk every day at 23 rupees per liter. How much does he earn? यह है रतिराम और यह मिल्क सेल करता है, दूध बेचता है शहर में, और एवरी डे यह तेरह लीटर दूध बेचता है। प्रत्येक दिन यानी एक दिन में वो तेरह लीटर मिल्क सेल करता है और एक लीटर मिल्क का प्राइस दिया है twenty three rupees. Then how much does he earn? तो यह कितना अर्न करेगा? तो हमें यहाँ पर एक दिन की ही निकालनी है कि एक दिन में कितना अर्न करेगा। तो एक दिन में तो तेरह लीटर ये मिल्क सेल करता है और एक लीटर का प्राइस है ट्वेंटी थ्री रुपीज़। तो यहाँ पर थर्टीन लीटर्स को ट्वेंटी थ्री से multiply करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। Selling price of one litre milk is given twenty three rupees, twenty three rupees. Okay, so selling price of thirteen litres milk will be twenty three multiply by thirteen. जब ट्वेंटी थ्री को थर्टीन से multiply करेंगे तो देखते हैं कितना आता है, इतना आता है कि नहीं। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, ज़ीरो, वन थ्री ज़ा थ्री, वन टू ज़ा टू, नाइन नाइन टू। तो two hundred ninety nine rupees Ratiram per day earn करेगा, ये एक दिन में अर्न करेगा। Clear? D, a farmer sells one litre of milk for eleven rupees. In one month he sells two hundred ten litres of milk. How much does he earn in a month? एक फार्मर है, यह फार्मर है, यह एक लीटर जो दूध है वो ग्यारह रुपये के हिसाब से बेचता है, यानी एक लीटर दूध का मूल्य हो गया ग्यारह रुपये। एक मंथ में वह टोटल दो सौ दस लीटर दूध बेच रहा है, बेचता है। तो एक मंथ में उसका अर्निंग कितना हो जाएगा? तो एक मंथ में वह दो सौ दस लीटर मिल्क बेचा तो दो सौ दस लीटर मिल्क का ही प्राइस उसे मिलेगा, और एक लीटर का दिया हुआ है प्राइस इलेवन रुपीज़, तो इलेवन से हम टू हंड्रेड टेन लीटर्स को multiply करेंगे तो इसके एक मंथ का अर्निंग आ जाएगा।
देखिए, selling price of 1 litre milk is given 11 rupees. So selling price of 210 litres milk will be 210 multiply by 11। अब 210 को हम 11 से multiply करेंगे, 0 1 2, फिर एक ज़ीरो प्लस करेंगे, फिर 0 1 2 प्लस कीजिए, 0 1 3 2, 2310 rupees. Okay, a company sells 1 litre of packet water for 12 rupees. A shopkeeper buys 240 litres of packed water. How much does he pay? एक कंपनी सेल करती है 1 लीटर पैक्ड वाटर 12 रुपए में। हम लोग मिनरल वाटर खरीदते हैं बॉटल में, तो इसी ढंग से मिलता है। तो उसी टाइप से वो पैक्ड वाटर एक कंपनी सेल कर रही है, 1 लीटर का वो है, उसका प्राइस है 12 रुपये। और एक शॉपकीपर ने 240 लीटर्स पैक्ड वाटर ख़रीदा, तो उसे कितना पे करना होगा? तो 240 को हम multiply करेंगे 12 से, आंसर आ जाएगा। Selling price of 1 litre packed water by company, uh, is 12 rupees. So selling price of 240 litres packed water will be 240 multiply by 12. अब 240 को 12 से multiply करेंगे, 2 को 0 से multiply किया 0, 2 को 4 से multiply किया 8, 2 2 ज़ा 4, फिर एक 0 प्लेस करेंगे, फिर 1 को 0 से multiply किया 0, 1 4 ज़ा 4, 1 2 ज़ा 2, प्लस कीजिए 0 8 8 2, 2880 रुपीज़। यहाँ पर ये आंसर है। तो 240 लीटर्स के लिए शॉपकीपर को देना होगा 2880 रुपये। क्लियर? फन विथ Multiplication, यहाँ Multiplication के साथ फन है। इस पैटर्न को देखिए, look for the pattern and take this forward. इस पैटर्न को देखना है और इसको आगे बढ़ाना है, ठीक है। यहाँ पर पैटर्न देखिए, जब 0 को 9 से multiply करेंगे तो 0 आएगा, और 0 में जब हम 1 प्लस करेंगे तो 1 आएगा। यहाँ 1 लिखा, फिर 1 को 9 से multiply करेंगे 9, और उसमें प्लस 2 करेंगे तो 11। क्लियर? फिर 12 को 9 से multiply किया यहाँ, तो 12 9 जा 108 होता है, उसमें 3 प्लस किया तो इसमें 3 प्लस करेंगे तो आएगा 111। ठीक, यहाँ पर एक ध्यान देने की बात है कि जब यहाँ 1 है तो एक 1 एक है, यहाँ पर 2 है तो 2 1 है, यहाँ पर 3 है तो 3 टाइम्स 1, तो अगर यहाँ 4 है तो यहाँ पर हम 4 टाइम्स 1 लिखेंगे, और जब यहाँ 5 है तो यहाँ पर 5 टाइम्स 1, और यहाँ 6 है तो 6 टाइम्स 1 होगा।
यही पैटर्न ये चल रहा है। ओके, तो यहाँ पर हम एक दो तीन चार वन लिखेंगे, यहाँ पर पाँच वन लिखेंगे और यहाँ पर छः वन लिखेंगे, सिक्स। तो ये पैटर्न समझ में आ गया। अब बी नंबर करेंगे। Each letter A B C here stands for a number. यहाँ पर ए बी सी जो है वो किसी नंबर को शो कर रहा है, आपको वो नंबर फाइंड आउट करना है। यहाँ पर एक चीज़ और दिया है कि यहाँ पर ए को लेना है वन, ठीक, तो बी और सी का वैल्यू निकालना है। तो जब हम यहाँ पर ए का वैल्यू वन लेंगे तो वन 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 को multiply करेंगे वन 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 से, तो ए के जगह पर हम वन वन प्लेस करें, ठीक है। तो यहाँ ज़ीरो, फिर वन वन वन, फिर zero zero one one one. अब जोड़ेंगे, ऐड करेंगे तो वन, यहाँ टू, ये हो गया थ्री, यहाँ टू, यहाँ वन, तो बी की जगह पर टू और सी की जगह पर थ्री। तो इस तरह से ए का वैल्यू हो गया वन, बी का वैल्यू हो गया टू एंड सी का वैल्यू हो गया थ्री। इससे क्लियर। यहाँ पर एक गेम दिया हुआ है, tricks with your age. Game है कि अपना यहाँ पर राइट योर एज, कोई भी अपना एज लिखिए, फिर उसे multiply कीजिए सेवन से, फिर again multiply the answer by thirteen, again multiply that answer by eleven, और उसके बाद जो आंसर आएगा उसमें हम आ, पता कर लेंगे उस आंसर को देखकर कि एज कितना है, ठीक है। तो सपोज करते हैं, मान लीजिए हमारा, हमने सपोज किया एज है टेन ईयर्स, ओके, तो यहाँ पर राइट योर एज में टेन ईयर्स लिख दिया, तो उसे multiply करना है सेवन से, तो टेन सेवन सेवेंटी, फिर multiply करना है इस आंसर को सेवेंटी को थर्टीन से, तो थर्टीन को जब सेवन से multiply करेंगे तो थर्टीन के टेबल में थर्टीन सेवन या नाइन्टी वन होता है, तो नाइन हंड्रेड टेन आएगा। फिर इस आंसर को multiply करना है इलेवन से, जब multiply करेंगे इलेवन से तो इतना आंसर आएगा, ठीक है, टेन थाउजेंड टेन आंसर आएंगे। अब क्वेश्चन है, can you find your age in that answer? How many times does your age show in the answer? तो यस, इसमें तो एज पता है टेन आ रहा है लास्ट में, और फर्स्ट में भी जो दो डिजिट है वो बता रहे हैं। तो how many times does your age show in the answer, तो यहाँ पर तो ट्वाइस दिखा रहा है, twice, my age ten occurs twice in the last answer.
ट्वाइस यहाँ पर दिख रहा है, देखिए यहाँ पर टेन है और ये टेन है। ओके, इस ट्रिक्स को हम एक दूसरे एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। मान लीजिए कि हमने एज लिखा फाइव, फाइव ईयर्स लिया, ठीक है, फिर फाइव को हमको multiply करना है सेवन से। फाइव को जब हम सेवन से multiply करेंगे तो थर्टी फाइव आएगा। अब थर्टी फाइव को करना है थर्टीन से, थर्टी फाइव को हमको थर्टीन से multiply करना है, ठीक है। तो थर्टी फाइव को थर्टीन से multiply करेंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन टेन, ज़ीरो वन फाइव ज़ा फाइव, वन थ्री ज़ा three, five five four, four five five आ गया। और फोर फाइव फाइव को फिर हमको एलेवन से multiply करना है, इलेवन से, तो इलेवन से multiply करेंगे फोर फाइव फाइव को, फोर फाइव फाइव को हम इलेवन से multiply करते हैं, फाइव फाइव फोर आएगा, फिर यहाँ जीरो देंगे, फाइव फाइव फोर ऐड कीजिए, five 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 ten, one carry किया, four plus five nine plus one ten हुआ, वन कैरी किया फाइव, आंसर आ गया फाइव ज़ीरो ज़ीरो फाइव। तो बताइए यहाँ पर जो एज हमने फाइव ईयर्स लिया था वो कितनी बार इसमें दिख रहा है, तो इसमें भी ट्वाइस दिख रहा है, एक बार फर्स्ट और एक बार लास्ट डिजिट फाइव दिख रहा है। तो यह जो ट्रिक्स है वो किसी भी एज से हम इसको कर सकते हैं और जो लास्ट में आंसर आएगा उस आंसर को देखकर हम बता सकते हैं कि एज कितना है। ओके, इस तरह से इस ट्रिक्स को हम किसी भी एज के साथ कर सकते हैं, चाहे वो कितना भी आप एज लिखें, ये यह ट्रिक उसमें यूज़ हो जाएगा। और इस ट्रिक को आप दूसरे लोगों के साथ भी ट्राई कर सकते हैं और Multiplication का मज़ा ले सकते हैं। तो जैसा इस टॉपिक से क्लियर है, फन विथ Multiplication, Multiplication के साथ मज़े, तो इस ट्रिक्स में, इस ट्रिक्स को करने में आपको बहुत ही मज़ा आएगा। यहाँ पर one four two eight five seven को जब वन से multiply करेंगे तो वो सेम ही रहेगा। जब टू से multiply कर रहे हैं तो आ रहा है two eight five seven one four. जब थ्री से multiply कर रहे हैं तो four two eight five seven one. फिर जब फोर से multiply हो रहा है तो five seven one four two eight. फिर फाइव से multiply कर रहे हैं तो seven one four two eight five. तो ये जो नंबर है सारे में सेम यही नंबर्स हैं, सभी में है one four two eight five seven, यही सारी डिजिट है। इस डिजिट के अलावा कोई एक्स्ट्रा डिजिट नहीं है किसी में भी, आंसर में आप देख सकते हैं, ठीक है। इसका सिर्फ अरेंजमेंट चेंज हो रहा है, ये सर्कुलेट हो रहा है। जैसे यहाँ वन से स्टार्ट है, उसके बाद टू से यहाँ स्टार्ट हो गया, two eight five seven one four.
ये वन गया, इसके बाद वन गया, आ गया है इसका टू एट फाइव सेवन था और आ गया है वन फोर, इसका आंसर। फिर इस, इसमें है, यहाँ से फोर से स्टार्ट हुआ है, फोर से स्टार्ट हुआ है, तो फोर से स्टार्ट होने के बाद four two eight five seven ये वन चला गया पीछे, four two eight five seven one. फिर इसमें फाइव से स्टार्ट है, तो फाइव से स्टार्ट है तो फाइव सेवन तो हुआ, उसके बाद फाइव सेवन के बाद one four two eight, one four two eight, one गया, फिर फोर गया, फिर टू गया, फिर एट गया, ऐसे क्लॉकवाइज जा रहा है। तो इसमें क्या है कि इस वाले नंबर में अगर हम इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करें तो वन है, टू है, फोर है, फाइव है, एट है और सेवन है और एट है। ओके, तो जब वन से multiply कर रहे हैं तो ये स्टार्ट हो रहा है, जब टू से multiply कर रहे हैं तो टू से स्टार्ट हुआ, जब थ्री से multiply किया तो फोर से स्टार्ट हुआ, जब फोर से multiply किए हैं तो फाइव से स्टार्ट होगा, जब फाइव से multiply किए हैं तो सेवन से स्टार्ट होगा। उसी तरह जब हम सिक्स से multiply करेंगे, one four two eight five seven को जब हम सिक्स से multiply करेंगे तो ये स्टार्ट होगा एट से। तो जब एट से स्टार्ट होगा तो एट के बाद आएगा, एट के बाद आएगा यहाँ से फाइव, उसके बाद ये सेवन, फिर वन, फिर फोर, फिर टू, ये आंसर होगा। आप इसको multiply करके चेक कर सकते हैं, यही आंसर होगा। इस तरह से क्या है कि ये जो पैटर्न है, इसका पैटर्न ये मूव कर रहा है क्लॉकवाइज और हम आंसर उसका आ जा रहा है, लेकिन इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट्स है वो यही होगा, one two four five seven eight, seven eight, यही स्टार्टिंग पॉइंट होगा। अगर एक से multiply करेंगे तो वन से स्टार्ट होगा, जब दो से multiply करेंगे तो टू से स्टार्ट होगा, जब थ्री से multiply करेंगे तो फोर से स्टार्ट होगा, और जब फोर से multiply करेंगे तो वो फाइव से स्टार्ट होगा। इसी तरह कंटिन्यू करेगा। क्लियर?